दोस्तों, बांग्लादेश को बनाने थे 280 रन, इसके बाद मैच में हुआ बड़ा बवाल। जी हाँ दोस्तों, वर्ल्ड कप का अड़तीसवां मुकाबला बांग्लादेश और श्रीलंका की टीम के बीच दिल्ली के मैदान पर खेला गया, जहां इस बड़े मुकाबले में बांग्लादेश ने टॉस जीतकर गेंदबाजी चुनी और उनका ये फैसला काफी अच्छा साबित हुआ, क्योंकि पांच रन के स्कोर पर कुशल परेरा केवल चार रन बनाकर शोरीफुल इस्लाम की गेंद का शिकार बन बैठे थे। जहां इसके बाद कप्तान मेंडिस भी केवल नौ रन बनाकर साकिब की गेंद पर आउट हुए। जहां एक तरफ इस मैच में पथुम निसंका शानदार बैटिंग कर रहे थे और अपने अर्धशतक की ओर आगे बढ़ रहे थे, तो उनका साथ समय विक्रमा ने भी काफी शानदार अंदाज में दिया और ऐसा लग रहा था कि ये दोनों बल्लेबाज अपना अर्धशतक पूरा कर लेंगे। लेकिन इसी बीच पथुम निसंका इकतालीस रन बनाकर आउट हुए, तो इसके बाद समय विक्रमा को भी सकीब ने आउट कर दिया और वो भी इकतालीस रन बनाकर आउट हो गए थे। जहां एक के बाद एक उनके विकेट गिरते जा रहे थे, लेकिन एक तरफ चरित असलंका श्रीलंका की पारी को संभाल कर खड़े थे, तो इसके बाद बैटिंग करने मैथ्यूस उतरे। लेकिन दोस्तों इसी दौरान मैच में बड़ा खेल हो गया, जहां मैथ्यूस जब बैटिंग करने उतरे तो फिर उन्होंने अपने हेलमेट को देखा तो उनके हेलमेट की रस्सी टूट गई थी और इसके बाद उन्होंने इशारा करके बाहर हेलमेट मंगवाया, लेकिन वो आने में दो मिनट से ज्यादा का समय लग गया था और इस वजह से टाइम आउट होने की वजह से सकीबुल हसन ने अंपायर से बोलकर उन्हें आउट घोषित करवा दिया। इसके बाद मैदान पर काफी ज्यादा बवाल मच गया था और दोस्तों सभी ने इसकी काफी आलोचना करी, क्योंकि दोस्तों इसमें खेल भावना बिल्कुल भी नहीं दिखाई दी, क्योंकि दोस्तों एक खिलाड़ी का हेलमेट पूरी तरह टूटा हुआ है और वो खिलाड़ी अपना दूसरा हेलमेट मंगवा रहा है और इसी बीच समय लग गया और इस समय को देखते हुए अंपायर ने भी उन्हें आउट कर दिया, जो कि दोस्तों मेरे हिसाब से बिल्कुल गलत था। और मैथ्यूज बिना कोई गेंद खेले ही आउट होकर चले गए थे और वो काफी ज्यादा निराश दिख रहे थे। हालांकि इसके बाद धनंजय डिसिल्वा ने कमाल का प्रदर्शन करा और एक के बाद एक चौके जड़े, लेकिन चरित असलंका इस मैच में कमाल की लय में दिख रहे थे। लेकिन इसी बीच मेहंदी हसन मिराज ने धनंजय डिसिल्वा को भी आउट कर दिया था और वो चौंतीस रन बनाकर आउट हुए थे। जहां उनके आउट होने के बाद महेश तीक्षणा ने बाईस रनों की शानदार पारी खेली, लेकिन वो भी आउट हो गए थे। लेकिन इसी बीच चरित असलंका ने कमाल का प्रदर्शन करते हुए बांग्लादेश के सामने एक बड़ा शतक जड़ डाला था, जहां उनकी इस पारी में पांच छक्के तो छह चौके शामिल थे। हालांकि उनको दो सौ अठहत्तर रन के स्कोर पर तंजीद हसन ने आउट कर दिया था और वो एक सौ आठ रनों की बेहतरीन पारी खेलकर आउट हुए थे। और इसके बाद श्रीलंका की टीम पचास ओवर खेलने के बाद पूरी तरह ऑल आउट हो गई थी और दोस्तों बांग्लादेश की टीम को उन्होंने जीतने के लिए दो सौ अस्सी रनों का टारगेट दिया था। जहां इस मैच में बांग्लादेश की तरफ से तंजीद हसन को तीन विकेट हाथ लगी थी और जब इसके बाद बांग्लादेश की टीम टारगेट का पीछा करने उतरी तो फिर उनकी शुरुआत बेहद ही खराब रही, क्योंकि सत्रह रन के स्कोर पर दिलशान मधुशंका ने तंजीद हसन को आउट कर दिया था और वो नौ रन बनाकर आउट हुए थे। जहां इस मैच में लिटिन दास एक के बाद एक दो बड़े छक्के जड़ चुके थे, लेकिन उनको भी इकतालीस रन के स्कोर पर दिलशान मधुशंका ने आउट कर दिया था और वो तेईस रन बनाकर आउट हुए थे। लेकिन इसके बाद कप्तान सकीबुल हसन और नाजिबुल संटो ने इसके बाद कमाल का प्रदर्शन करा, जहां इन दोनों की शानदार बारी की वजह से बांग्लादेश का स्कोर 200 रन के पार पहुंच गया था और इन दोनों बल्लेबाजों ने कमाल की बैटिंग करते हुए 170 रनों की शानदार पार्टनरशिप कर ली थी और इन दोनों बल्लेबाजों ने ही अपने आठ शतक पूरे कर डाले थे और ये दोनों बल्लेबाज अपने शतक की ओर आगे बढ़ रहे थे। लेकिन तभी एक के बाद एक करके एंजेलो मैथ्यूज ने इन दोनों ही बल्लेबाजों को आउट कर दिया, जहां पहले 210 रन के स्कोर पर मैथ्यूज ने कप्तान शकीब को आउट करा और शकीब बयासी रन बनाकर आउट हुए थे। तो इसके बाद 211 रन के स्कोर पर मैथ्यूज ने सेंटो को क्लीन बोल्ड मार दिया था और वो 90 रनों की बेहतरीन पारी खेलकर आउट हुए थे। लेकिन इसके बाद मोहम्मदुल्लाह ने इसके बाद शानदार बैटिंग करी और 23 गेंदों में 22 रन बना दिए थे। तो इसके बाद मुस्तफिजुर रहीम ने भी 10 रन बना दिए, लेकिन आखिरी में आकर हरदोई ने ताबड़तोड़ बैटिंग करी, लेकिन इसी बीच मेहंदी हसन 3 रन बनाकर आउट हो गए थे। लेकिन इसके बाद 10 ओवरों में बांग्लादेश को 12 रन बनाने थे और उनके हाथ में पूरे 4 विकेट बाकी थे और इस वजह से इस बड़े मुकाबले को बांग्लादेश की टीम ने बड़े आराम से जीत लिया।